A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी Library Science से B L I S, C L I S, M L I S कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी lecture का जो नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो स्टूडेंट इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं, देखिए यहाँ पे एडवर्टीज़मेंट है, ये जारी किया गया है NDMC के द्वारा, that is Delhi New Delhi municipal जो काउंसिल के द्वारा, Office oF the directorate, जिसमें पब्लिक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। सब्जेक्ट क्या है? Engagement of the retired teachers, librarians, laboratory assistant, ministerial staff etcetera as a consultant for NDMC NSES school में। तो जो भी इसके लिए एलिजिबल हैं वो अप्लाई ज़रूर करें। जो भी मतलब रिटायर्ड जो यहाँ पे टीचर्स हैं, लाइब्रेरियन हैं या लेबोरेटरी असिस्टेंट हैं, तो इसके डिटेल वगैरह यहाँ पे मेंशन है, टर्म एंड कंडीशन वगैरह और बाकी जो चीज़ें हैं, तो मेथड ऑफ सिलेक्शन, ये सारी चीज़ें आपने यहाँ पे देख लेना है। मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ लाइब्रेरियन के लिए। देखिए यहाँ पे proper and regular up keeping of the books in the school, to issue book to student and the teacher regularly, realise the cost of the book not returned by the student and the teachers. तो ये सारे आपको कार्य हैं जो कि आपको देखने, देखने होंगे। To carry out stock verification हो गया with the help of teacher, to prepare the list of जो बुक होता है रिक्वायर, uh, जिसको मतलब हम यूज़ नहीं कर रहे हैं, any such other duties may be assigned by the head of the school, उनके द्वारा और आपको दिया जाएगा। तो ये सब आपको करना होगा। तो इसके अलावा यहाँ पे देखिए, in case of further queries information office, information officers of directorate may be contact at, यहाँ पे नंबर दिया हुआ है एंड ईमेल आईडी भी मेंशन है जिसके, जिससे आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की यहाँ पे वैकेंसी है, जिसमें टेंटेटिव है, ये सारे टेंटेटिव रिक्वायरमेंट है वैकेंसी। और यहाँ पे देखिए ये जो है ये ट्रेनिंग ग्रेजुएट टीचर के लिए है, प्राइमरी असिस्टेंट टीचर का है, नर्सरी असिस्टेंट टीचर का है, जिसमें लाइब्रेरियन की एट वैकेंसी है।
Nurse nursery teachers, lab laboratory assistant and librarian. तो आठ वैकेंसी है। The candidate should have retired as librarian from the pay scale of six. तो आपको रिटायर होना चाहिए लाइब्रेरियन के मतलब पद से, सिक्स पे स्केल के अकॉर्डिंग आपने वहाँ पे काम किया हो। Above as per the pay scale matrix of seventh the central government, state government या लोकल बॉडी या इक्विवेलेंट सर्विसेज में आप एम्प्लॉयड होने चाहिए। तो ये पूरा डिटेल था इसके रिगार्डिंग। और इसके अलावा अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन मतलब चाहिए तो आप इनके वेबसाइट पे ज़रूर कांटेक्ट करें, वहाँ पे आपको फर्दर जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और यहाँ पे जितने भी इन्फॉर्मेशन मतलब थे हमने आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दिए। तो आशा करते हैं आपको हमारे द्वारा प्रोवाइड किया गया इन्फॉर्मेशन जो है वो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट lecture में किसी अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।